नमस्कार, Tech To The Core में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अभिषेक और ये है podcast सीरीज़ का एपिसोड नंबर थ्री। इस podcast में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे हम एक अच्छा इस कैमरे वाला smartphone बाय कर सकते हैं। ये podcast खासकर उन लोगों के लिए है जो कि बहुत ही ज़्यादा भारी भरकम टेक्निकल टर्म्स को जाने बिना ही इतनी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं जिससे कि वो ये डिसाइड कर पाएँ कि कौन सा Camera smartphone उनके लिए सबसे सही रहेगा, उनके नीड्स के अनुसार और साथ ही में उनके बजट पे कौन सा फ़ोन सबसे सही रहेगा उनके लिए। तो चलिए इस गाइड को अब हम शुरू करते हैं। Let's get started. इसमें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ कि कितने तरीके के लेंस या सेंसर्स आजकल आपको smartphone कैमरास में देखने को मिलेंगे। आप में से ज़्यादातर लोग जानते होंगे कि आजकल आपको कई सारे लेंस मिलते हैं देखने को smartphone में। कई फ़ोन्स में आपको क्वाड कैमरा मिलेगा, चार लेंस के साथ आने वाले। कई में आपको ट्रिपल कैमरा मिलेगा, कुछ में आपको डुअल कैमरा भी मिलेगा और सिंगल कैमरा तो शायद ही आजकल आपको किसी भी फ़ोन में मिले। तो इतने सारे जो लेंस होते हैं, इतने सारे जो सेंसर्स होते हैं, उनका अलग-अलग सबका काम है और वो क्या काम है चलिए उसको डिस्कस कर लेते हैं पहले। सबसे पहले तो होता है एक स्टैंडर्ड या मेन कैमरा जिसको हम कहते हैं। अब स्टैंडर्ड या मेन कैमरा और कुछ नहीं है बल्कि ये वो कैमरा है जिससे कि आपका smartphone स्टार्ट होता है, यानी कि जो डिफ़ॉल्ट पे आपका कैमरा होता है वो स्टैंडर्ड कैमरा होता है। किसी भी फ़ोन में अगर एक कैमरा है तो वो स्टैंडर्ड कैमरा ही कहलाएगा। किसी में अगर तीन चार लेंसेज हैं या सेंसर्स हैं तो उसमें भी एक ऐसा लेंस ज़रूर होता है जो कि स्टैंडर्ड होता है या जिसको हम मेन कहते हैं। अब इसकी कुछ खास ऐसी बात तो नहीं होती है, लेकिन ये ज़रूर है कि ये हर तरीके की कंडीशन में फ़ोटोज़ को क्लिक कर सकता है। इसका कोई अलग से स्पेशलाइजेशन नहीं होता है जैसे कि बाकी सेंसर्स का होता है वो जो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये है कि जिस भी सेंसर में आपको सबसे ज़्यादा Megapixels बताए जाएं, जैसे कि अगर आपको किसी फ़ोन में 64 मेगापिक्सल बताया जाता है या किसी फ़ोन में आपको 108 मेगापिक्सल बताया जाता है, तो इसका मतलब आप ये समझ लीजिए कि जो स्टैंडर्ड लेंस है या मेन कैमरा है उसकी यहाँ बात हो रही है और उसी के सेंसर का जो मेगापिक्सल काउंट है वो सबसे ज़्यादा होता है। इसका एक और मतलब है कि ये अमूमन बेस्ट कैमरा होता है एक smartphone सेटअप का, और इसका ये भी मतलब है कि मोस्ट कॉमनली जिस सेंसर से आप इमेजेस क्लिक करोगे या करने वाले हैं वो ये स्टैंडर्ड कैमरा ही होता है। इवन जो वीडियोस हम नॉर्मली बनाते हैं डेली लाइफ में वो भी हम स्टैंडर्ड या मेन कैमरा से ही बनाते हैं। इसके बाद चलते हैं जो दूसरा सबसे ज़्यादा कॉमनली आपको देखने वाला सेंसर मिलेगा वो है Ultra-Wide lens. Ultra-Wide lens आपको वाइडर फील्ड ऑफ व्यू देता है। इसका सिंपल सा मतलब ये है कि आप एक ही इमेज में और ज़्यादा लोगों को एकोमोडेट कर सकते हैं। ये जनरली तब काम आता है जब आप कोई ग्रुप फ़ोटोज़ लेना चाहते हैं या ऐसा केस होता है कि आप एक लैंडस्केप की पैनोरामिक इमेज लेना चाहते हैं, तो ऐसे केस में वाइड एंगल लेंस का काम आता है। इसके अलावा अगर आप कोई बहुत ही ऊंची बिल्डिंग की इमेज लेना चाहते हैं तो उस केस में भी वाइड एंगल कैमरा काम आ सकता है।
अब वाइड एंगल कैमरे की खास बात यह है कि ये आपको लगभग सभी स्मार्टफोन्स में देखने को मिल जाएगा। मतलब कि अगर आप आठ नौ हज़ार रुपये खर्च करते हैं और एक डिसेंट smartphone लेते हैं तो उसमें भी आपको वाइड एंगल लेंस मिलने की काफ़ी ज़्यादा हाई चांसेस हैं। इसका रीज़न ये है कि ये वाइड एंगल लेंस काफ़ी ज़्यादा सस्ती आती हैं, इसको, इसमें जो टेक्नोलॉजी यूज़ होती है वो कोई बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है। इस वजह से मोस्ट कंपनीज आजकल आपको वाइड एंगल कैमरा तो कम से कम दे ही देती हैं प्राइमरी सेंसर के अलावा। अब इसके फ़ायदे तो मैंने आपको गिना दिए कि आप इसको वाइडर फील्ड ऑफ व्यू के लिए यूज़ कर सकते हैं, ग्रुप फोटोज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं, लैंडस्केप्स में लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसका डिसएडवांटेज सबसे बड़ा ये है कि जब लो लाइट कंडीशंस आ जाती हैं, यानी जब हम रात में फ़ोटोज़ को क्लिक करते हैं या ऐसा टाइम आ जाता है जब डे लाइट भी उतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं रहती है, तो ऐसे केस में वाइड एंगल लेंस की जो ओवरऑल क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा गिर जाती है और काफ़ी ड्रास्टिक आपको चेंज देखने को मिलेगा अगर लो लाइट इमेजेस आप कैप्चर करते हैं वाइड एंगल लेंस से। तो अल्टीमेटली इससे फ़र्क ये पड़ता है कि जो डिटेलिंग है इमेजेस की वो उतनी शार्प नहीं रह जाती है। अगर आप क्लोजली उसको जूम करके इमेज को देखेंगे तो उसमें आपको कई सारे ग्रेन्स और पिक्सेलेशन आपको नज़र आएगा। वाइड एंगल लेंस में बाय डिफ़ॉल्ट एक और चीज़ होती है, एक और डिफेक्ट होता है, जिसमें क्या होता है कि जो साइड्स हैं, जो एजेस होते हैं इमेजेस के वाइड एंगल लेंस के द्वारा क्लिक किए गए, उसमें आपको थोड़ा सा इमेज ब्लर नज़र आएगी। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वाइड एंगल लेंस ज़्यादा फील्ड ऑफ व्यू को कैप्चर करती है, लेकिन जो उसका फोकस होता है वो काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड होता है। तो ये तो बात हो गई Ultra-Wide एंगल लेंस की, या जिसको वाइड एंगल लेंस कॉमनली कहा जाता है। इसके बाद जो तीसरा आपको मोस्ट कॉमनली सेंसर या कैमरा देखने को मिलेगा वो है मैक्रो कैमरा। मैक्रो कैमरा जो है वो आपको बहुत ही रिसेंटली जो फ़ोन्स आ रहे हैं, मतलब एक डेढ़ साल से या दो साल से जो फ़ोन्स आ रहे हैं उनमें आपको देखने को मिलेगा। मोस्टली ये बजट फ़ोन्स में देखने को मिलता है, मतलब कि अगर आप बीस बाईस हज़ार रुपये से ज़्यादा खर्च करते हैं तो शायद ही आपको किसी फ़ोन में मैक्रो लेंस देखने को मिले। इसके कई सारे रीजंस हैं। सबसे पहले तो इसके जो फ़ायदे हैं वो मैं आपको गिना देता हूँ। मैक्रो लेंस इसलिए दी जाती है कि आप बहुत ही ज़्यादा जो क्लोजअप शॉट्स हैं वो कैप्चर कर सकें। जैसे कि आप एक फ्लावर का अगर शॉट लेना चाहते हैं या बहुत छोटे से इंसेक्ट का शॉट लेना चाहते हैं तो जो मैक्रो लेंस होती है, मैक्रो कैमरा होता है, वो इस काम के लिए बना होता है। लेकिन इसका जो फ़ायदे हैं वो एक्चुअली यहीं तक बस सीमित हैं, इससे ज़्यादा इसके कोई फ़ायदे खास हैं नहीं। और डिसएडवांटेजेस जो इस कैमरे के साथ आते हैं वो इसके एडवांटेजेस को काफ़ी हद तक पीछे खींच लेते हैं। सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि ये जो मैक्रो लेंस है ये बहुत ही ज़्यादा लो रेजोल्यूशन पे आती है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आपको पाँच Megapixel का एक मैक्रो कैमरा मिलेगा देखने को, और ज़्यादातर फ़ोन्स में तो आपको टू Megapixel का सेंसर से ज़्यादा ऊपर का नहीं मिलेगा। अब इसे होता क्या है, इससे दो चीज़ें होती है। पहली बात तो जो लो लाइट इमेजेस होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा पुअर आती हैं।
आप 10 में से 9 फ़ोन्स में देखेंगे कि मैक्रो लेंस जो है वो ऑलमोस्ट यूजलेस होता है, क्योंकि उसकी क्वालिटी इतनी ज़्यादा ख़राब होती है और वो लो लाइट में तो बिल्कुल अनयूजेबल हो जाता है, जिसकी वजह से मैक्रो कैमरा जो है वो ऑलमोस्ट यूजलेस है, उसका कोई ख़ास ऐसा काम नहीं रह जाता है। और यही रीज़न है जिसकी वजह से आपको जो फ्लैगशिप फ़ोन्स हैं, जो हाई एंड फ़ोन्स हैं, उसमें मैक्रो लेंस देखने को कभी भी नहीं मिलेगा। आप आज के समय में जितने भी फ्लैगशिप फ़ोन्स देखेंगे, किसी में भी आपको मैक्रो लेंस देखने को नहीं मिलेगा। मैक्रो कैमराज आपको सिर्फ और सिर्फ बीस हज़ार तक के प्राइस पॉइंट पे आने वाले फ़ोन्स में मिलेंगे और इस प्राइस के ऊपर आपको मैक्रो लेंस देखने को नहीं मिलेगा। मैक्रो कैमरा दे के एक्चुअली कंपनीज हमसे सिर्फ एक खेल खेलती हैं, वो है कैमरेज के नंबर्स का खेल, यानी चार कैमराज हो जाएंगे, पांच कैमराज हो जाएंगे, तो उसमें मैक्रो कैमरा का एक ज़रूर एडिशन हो जाता है, जिसकी वजह से कंपनीज हमको ऐसे बताती हैं कि जैसे उसमें चार कैमराज, पांच कैमराज, इतने सारे कैमराज हो जाते हैं। इसके बाद चलते हैं एक और लेंस, एक और टाइप ऑफ लेंस पे, जो कि है Telephoto या Periscope लेंस, जिसको आप कह सकते हैं। अब ये लेंस जो है इसके बारे में मैं बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी बना चुका हूँ। इस लेंस का बेसिकली काम ये होता है कि वो ऑप्टिकल जूम आपको प्रोवाइड करता है। ऑप्टिकल जूम को मैं ज़्यादा डिटेल में ना जाते हुए ऐसे आपको बता सकता हूँ कि, कि जब किसी फ़ोन में Telephoto लेंस होती है या Periscope कैमरा लेंस होती है, तो उसमें जब आप जूम करते हैं कैमराज में फ़ोटोज़ क्लिक करते वक्त या वीडियोस बनाते वक्त, तो जो जूम होता है उसमें क्वालिटी डिग्रेड नहीं होती है, वो एक्चुअल जूम होता है। इसका मतलब ये होता है कि जो कैमरा लेंस है आपकी, वो एक्चुअली में उस लेवल का जूम आपको प्रोवाइड करती है जो कि ओरिजिनली होना चाहिए। तो इससे आप समझ सकते हैं कि अगर आपको जूम्ड इमेजेस लेने का बहुत शौक है तो आप ये ज़रूर मेक श्योर करें कि, कि आप एक ऐसा फ़ोन लें जिसमें Telephoto लेंस ज़रूर आता हो या Periscope लेंस आता हो। इसके एक दो और बहुत बड़े बड़े फ़ायदे हैं, जिसमें सबसे पहला है कि पोर्ट्रेट इमेजेस क्लिक करने के लिए ये Telephoto लेंस बहुत ज़्यादा काम आती है। जी हाँ, जो सबसे पहला प्रॉपर फ़ोन आया था जिसमें एक पोर्ट्रेट मोड आता था वो था आईफोन 7, और आईफोन 7 में जो सेकेंडरी कैमरा था वो एक्चुअली एक Telephoto लेंस का ही आता था। Telephoto लेंस पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है, उसका लिंक आपको मैं यहाँ आई बटन में दे दूंगा, आप उसको वहाँ चेक कर सकते हैं। तो जहाँ Telephoto लेंस आपको टू एक्स या थ्री एक्स तक का ऑप्टिकल जूम एट मैक्सिमम दे सकती है, वहीं पे Periscope अगर लेंस आ जाती है किसी फ़ोन में तो वो आपकी जो जूम लेंस है उसको फाइव एक्स या टेन एक्स तक भी लेके जा सकती है। इसकी जो टेक्नोलॉजी है और ये कैसे काम करता है ये भी मैंने एक अपनी वीडियो में पहले से बता रखा है, तो वो वीडियो भी आप चेक कर सकते हैं अगर आपको समझना है कि Periscope लेंस एक्चुअली में कैसे काम करते हैं। तो ये Telephoto या Periscope लेंस जो होती है ये एक्चुअली में काफ़ी यूज़फुल है और इसीलिए ये आपको हाई एंड फ़ोन्स में ही ज़्यादातर देखने को मिलेगी। मतलब कि अगर आपको ऑप्टिकल जूम वाली लेंस चाहिए, आपको ऐसा कैमरा चाहिए जिसमें आप ऑप्टिकल जूम का मज़ा ले सकें, तो आपको डेफिनेटली पैंतीस हज़ार रुपये से ऊपर खर्च करने ही पड़ेंगे और आपको एक फ्लैगशिप फ़ोन लेना ही पड़ेगा, तभी आपको ये Telephoto लेंस किसी भी फ़ोन में देखने को मिल पाएगी। इस लेंस का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि एक तो आपको ये जूम देता है, ऑप्टिकल जूम, साथ में जब पोर्ट्रेट मोड या बैकग्राउंड ब्लर या ऐसी इमेजेस आप क्लिक करते हैं तो उस केस में भी ये बहुत ज़्यादा काम आती है। लेकिन इतने फ़ायदे होने के बावजूद एक ऐसा डिसएडवांटेज है जो कि Telephoto लेंस के फेवर में नहीं जाता है, और वो है इसकी लो लाइट परफॉर्मेंस। अगर आप एक बहुत ही लो लाइट एरिया में हैं या आप बेसिकली नाइट फोटोग्राफी कर रहे हैं तो ऐसे केस में जो Telephoto लेंस है वो आपके बहुत ज़्यादा काम नहीं आएगी। इसका सिंपल सा रीज़न ये है कि Telephoto लेंस क्योंकि एक जूम लेंस होती है तो उसका एपर्चर जो होता है वो बहुत छोटा होता है। एपर्चर छोटा होने की वजह से उसमें जो लाइट एंटर करती है वो उतनी ज़्यादा नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से जो ओवरऑल इमेज क्वालिटी है, जो उसमें डिटेल्स हैं वो अच्छे से कैप्चर नहीं हो पाती हैं। तो ये एक बड़ा सा डिसएडवांटेज है। लेकिन इस डिसएडवांटेज के बाद भी आपको Telephoto लेंस के जो फ़ायदे हैं वो ज़्यादा बेहतर नज़र आएंगे अगर इसे हम कंपेयर करें Ultra-Wide एंगल लेंस से या एक मैक्रो कैमरा लेंस से। और दोस्तों इसके बाद जो सबसे लास्ट लेंस मैं आपको बताने वाला हूँ वो है डेप्थ सेंसर, या जिसको आप three D time of flight sensor के नाम से भी कई फ़ोन्स में देखेंगे। अब डेप्थ सेंसर जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, ये एक्चुअली जो फील्ड ऑफ व्यू है उसकी में उसमें डेप्थ कितनी है, किसी इमेज में डेप्थ कितनी है, उसको पता लगाने के लिए सेंसर का इस्तेमाल होता है। अब अगर आप बात करें डेप्थ सेंसर की, तो जो बजट स्मार्टफोन्स हैं या जो मिड रेंज के स्मार्टफोन्स हैं, तीस हज़ार पैंतीस हज़ार के प्राइस पे आने वाले जो फ़ोन्स हैं, उसमें आपको डेप्थ सेंसर ही देखने को मिलेगा इस काम के लिए। लेकिन जो बहुत ही महंगे फ्लैगशिप फ़ोन्स हैं, मतलब पचास हज़ार से ऊपर के आने वाले जो फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स हैं, ऐसे फ़ोन्स में आपको डेप्थ सेंसर की जगह three D time of flight sensor मिलेगा, जिसको टी ओ एफ सेंसर भी कहा जाता है। ये एक और भी ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी है, ये डेप्थ को और ज़्यादा बेहतर तरीके से कैप्चर करती है। इस वजह से जो इमेजेस हैं उसमें डेप्थ यानी पोर्ट्रेट मोड की इमेजेस और ज़्यादा बेहतर आती हैं। और जैसा कि आप नाम से ही पता चल रहा होगा कि ये टेक्नोलॉजी काफ़ी एक्सपेंसिव लगती है, इस वजह से ये सिर्फ और सिर्फ बहुत ही हाई एंड जो फ्लैगशिप्स होते हैं उन्हीं में देखने को आपको मिलेगी। तो ये तो बात हो गई कि कितनी तरीके की लेंसेज आजकल आपको देखने को मिलेंगी। इसके बाद दोस्तों बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी सही ज़रूरत को समझें और उसी से हमको ये पता चल सकता है एग्जैक्टली कि हमें कितना पैसा खर्च करना चाहिए एक smartphone camera पे। मतलब कि अगर आपका बहुत ही कैजुअल यूज़ है smartphone camera का, जिसमें कि आप कभी-कभी ओकेजनली सोशल मीडिया पे इमेजेस अपलोड करते हैं या आप डॉक्यूमेंट्स स्कैन करते हैं या इन सब तरीके की चीज़ों का अगर आपको ज़्यादा यूज़ है, तो मेरे हिसाब से आपको पच्चीस हज़ार रुपये से ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। इस रेंज में आने वाले जितने भी कैमरा स्मार्टफोन्स हैं वो मोर देन इनफ परफॉर्म करते हैं और आपको कोई भी शिकायत नहीं रहेगी, चाहे वो डे लाइट का हो चाहे वो लो लाइट परफॉर्मेंस हो, उन दोनों भी परफॉर्मेंस से आप ज़रूर सेटिस्फाई हो जाएंगे। इसके अलावा एक फैक्टर इसमें यह भी हो सकता है कि अगर आप फ्रंट कैमरा का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, यानी व्लॉगिंग करते हैं या आप सेल्फीज़ लेना ज़्यादा पसंद करते हैं, तो ऐसे केस में आपको फ्रंट कैमरा उस पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, उसकी स्पेसिफिकेशंस को आप ध्यान में रखेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा।
और इसी के साथ साथ आपको ये भी समझ में आएगा कि आपको एक्चुअली में कितने नंबर ऑफ़ कैमरास की ज़रूरत है। अगर आपको लगता है कि आपको जूम लेंस चाहिए ही चाहिए और आप अपनी वीडियोस जो बनाते हैं या जो इमेजेस क्लिक करते हैं उसमें आप जूम का फंक्शन काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करने वाले हैं, तो ऐसे केस में आपको ज़रूर ऐसा फ़ोन लेना चाहिए जो कि Telephoto लेंस के साथ आता हो। तो इस तरीके से आप अपनी ज़रूरत को समझ सकते हैं, मुझसे बेहतर आप अपनी ज़रूरत को समझ सकते हैं और उसके बाद आपको डिसाइड करना चाहिए कि आपको कितना पैसा खर्च करना है एक अच्छा कैमरा लेने में smartphone का। इसके बाद नेक्स्ट एक फैक्टर आता है Megapixels. Megapixels आखिर कितना ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं या Megapixels से कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ता है एक smartphone camera की क्वालिटी में। तो देखिए, इसका बहुत ही एक सिंपल तरीका है समझने का। जब तक आप एक मिड रेंज या आप लोअर रेंज के जो फ़ोन्स हैं उनको आप कंपेयर कर रहे हैं तो Megapixels बहुत ज़रूरी हो जाते हैं ऐसे केस में। फॉर एग्जांपल, अगर आपका बजट पंद्रह हज़ार रुपये का है और आपको उसमें दो फ़ोन्स मिलते हैं, एक फ़ोन में 48 Megapixel Camera है और एक में 64 Megapixel Camera है, तो मोस्ट केसेस में ऐसा होगा कि 64 Megapixel Camera 48 Megapixel वाले से बेहतर निकलेगा। हर मामले में, हर तरीके की इमेज प्रोसेसिंग में वो बेहतर निकलेगा। लेकिन जब आप कंपेयर करते हैं एक बीस हज़ार रुपये के फ़ोन से जिसमें कि 108 Megapixel का कैमरा है, और आप कंपेयर करते हैं उसको सीधे सीधे आईफोन से या सैमसंग के किसी फ्लैगशिप फ़ोन से जिसमें कि 12 Megapixel या 13 Megapixel का कैमरा आता है, तो ये जो कंपैरिजन है ये बिल्कुल ठीक नहीं होगा, क्योंकि जब आप एक बहुत हाई बजट पे चले जाते हैं तो उस केस में Megapixels का कोई मतलब नहीं रह जाता है। जब तक आप पच्चीस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट तक रहते हैं या ज़्यादा से ज़्यादा आप तीस हज़ार तक के प्राइस पॉइंट तक रहते हैं, तब तक ज़रूर Megapixel का एक सिग्निफिकेंस होता है, उसका एक महत्व होता है। लेकिन इस प्राइस पॉइंट के बाद Megapixel से फ़र्क नहीं पड़ता है। और ये आप प्रैक्टिकल लाइफ में भी देखेंगे, आईफोन के जो कैमराज होते हैं वो 13 Megapixel के होते हैं जनरली या 12 Megapixel के होते हैं, लेकिन वो फिर भी 108 Megapixel के एंड्रॉयड में जो कैमराज आते हैं बीस हज़ार रुपये के दाम पे जो आते हैं उनसे फार बेटर परफॉर्म करता है। तो इसीलिए जब तक आप एक लो बजट का फ़ोन लेने की सोच रहे हैं तो आपको Megapixel पे ध्यान देना चाहिए, लेकिन अगर आप फ्लैगशिप फ़ोन्स ले रहे हैं तो उसमें Megapixel का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसके बाद दोस्तों एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है जो कि है प्रोसेसर। अक्सर हम लोग प्रोसेसर के बारे में सोचना भूल जाते हैं। प्रोसेसर का मतलब ये है smartphone का दिमाग, और smartphone का अगर दिमाग तेज़ होगा तो जाहिर सी बात है कि उसका जो कैमरा है, उसकी जो आंखें हैं वो भी और बेहतर परफॉर्म करेंगी। अच्छे प्रोसेसर के बेसिकली दो फ़ायदे होते हैं। पहला ये कि जो सॉफ्टवेयर है, जो इमेज प्रोसेस करने वाला जो सॉफ्टवेयर है, उसके एल्गोरिदम्स हैं जो एक ब्रांड अपने हिसाब से उसको सेट करता है, वो प्रोसेसर अगर अच्छा होगा तो और ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करेंगे। दूसरा फ़ायदा ये है कि अच्छा प्रोसेसर या फास्ट प्रोसेसर होने से जो कैमरे की शटर स्पीड है वो भी और ज़्यादा फास्ट हो जाती है। मतलब कि जो कैमरा लेंस है वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से परफॉर्म करती है और उसमें आपको जो ब्लर इफेक्ट है या जो इम्परफेक्शंस हैं वो और भी ज़्यादा कम देखने को मिलेंगे। उसके साथ साथ एक और एडेड एडवांटेज आ जाता है कि अगर प्रोसेसर बहुत अच्छा है तो आपको बैटरी एफिशिएंसी और ज़्यादा बेहतर मिलेगी। और जैसा कि आप जानते होंगे कि जब कैमराज हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो बैटरी का जो कंजम्पशन है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ऐसे केस में अगर प्रोसेसर बेहतर होगा तो कैमरे की परफॉर्मेंस भी डेफिनेटली बेहतर होगी। इसके बाद दोस्तों कुछ बहुत ही छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, जैसे कि किस ब्रांड का आपके फ़ोन में कैमरा लेंस है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कभी कभी तो इसका देखिए एक सिंपल गाइड मैं आपको बता देता हूँ। अगर किसी फ़ोन में आपको सैमसंग का सेंसर मिलता है और लगभग उसी प्राइस पे आपको किसी फ़ोन में सोनी का सेंसर मिलता है और तीसरा एक जायस का सेंसर मिलता है तो इन तीनों में ही सबसे बेस्ट जो सेंसर होने की चांस है वो है जायस का सेंसर। जायस के सेंसर्स एक्चुअली बहुत ही रेयरली आपको फ़ोन्स में देखने को मिलेंगे, जो बहुत हाई एंड फ्लैगशिप फ़ोन्स होते हैं उनमें ही आपको जायस की लेंस देखने को मिलेगी। जो हमारे बजट फ़ोन्स हैं उनमें या तो आपको सोनी के लेंस देखने को मिलेगी या आपको सैमसंग की लेंस देखने को मिलेगी। जब आपको सोनी की लेंस या सैमसंग की लेंस में डिसाइड करना हो तो आप ज़रूर सोनी लेंस के साथ जाएं, क्योंकि सोनी लेंस बहुत पहले से सेंस बना सेंसर बनाते आ रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि आज भी सोनी के जो सेंसर हैं उनका जो उनकी जो लेंस है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर है सैमसंग के कंपैरिजन में। नेक्स्ट बात करते हैं स्टेबलाइजेशन की। आजकल आपको ज़्यादातर फ़ोन्स में किसी न किसी तरीके का इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को ज़रूर मिलेगा, लेकिन इसमें भी दो डिफ्रेंशिएटिंग फैक्टर्स होते हैं। कुछ फ़ोन्स में आपको ई I S देखने को मिलेगा, मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन, और कुछ फ़ोन्स में आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिलेगा। अब इन दोनों में क्या फ़र्क होता है ये मैंने बहुत ही डिटेल में एक वीडियो में ऑलरेडी बता रखा है, तो आप वो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं उसको। लेकिन सिंपल तरीके से मैं आपको समझाऊं तो ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन आपको हाई एंड फ़ोन्स में देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये है कि जो लेंस है वो एक्चुअली में एडजस्ट करती है आपके मूवमेंट के हिसाब से, और इसीलिए जो वीडियोस आती हैं, जो इमेजेस आती हैं वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होती हैं। जबकि बात करें हम अगर ई I S की, तो इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन एक्चुअली एक सॉफ्टवेयर फीचर होता है और ये बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, बहुत ज़्यादा वेरी करता है ब्रांड टू ब्रांड। मतलब किसी कंपनी के फ़ोन्स में ई I S ज़्यादा अच्छा हो सकता है और कुछ ब्रांड के फ़ोन्स में आपको ई I S उतना अच्छा परफॉर्म करता हुआ नहीं मिलेगा। अगर आप एक हाई एंड फ़ोन ले रहे हैं, मतलब पैंतीस चालीस हज़ार रुपये से ज़्यादा अगर आप एक फ़ोन पे खर्च कर रहे हैं, तो उसमें आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। O I S optical image stabilization और ई I S दोनों का कंबाइंड उसमें आपको ज़रूर मिलेगा।
लेकिन अगर आप बजट फ़ोन लेते हैं, अगर आप कम प्राइस पे फ़ोन लेते हैं, तो उसमें अगर आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर ई I S मिल जाता है तो वो भी दिक्कत नहीं है। लेकिन ये आपको ज़रूर मेक श्योर करना चाहिए कि उस फ़ोन में जो आप लेना चाहते हैं उसमें ई I S या ओ I S ज़रूर हो, दोनों में से कोई एक चीज़ कम से कम होनी ही चाहिए। इसके अलावा दोस्तों मैनुअल मोड भी होना ज़रूरी है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनको अपने फ़ोन के कैमरा की सेटिंग से अलग-अलग तरीके की इमेजेस क्लिक करना बहुत ज़्यादा पसंद है। वो थोड़ा और ज़्यादा दिमाग लगा के मैनुअली कंट्रोल करना चाहते हैं अपने फ़ोन के कैमरा के जो डिफरेंट फीचर्स हैं उनको, तो उसके लिए मैनुअल मोड बहुत ज़रूरी है। मेरा इसमें कहना ये है कि जो भी आपको आजकल फ़ोन्स देखने को मिलेंगे उन सभी में लगभग आपको मैनुअल मोड अलग से देखने को मिल ही जाएगा, तो इसलिए मैनुअल मोड के हिसाब से भी मुझे लगता है कि ज़्यादा आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों एक सवाल और होता है कई लोगों का कि जो लोग हाई एंड फ्लैगशिप फ़ोन्स लेते हैं वो ये अक्सर मुझसे पूछते हैं कि उन्हें आईफोन के साथ जाना चाहिए या एक एंड्रॉयड फ़ोन लेना चाहिए, अगेन जो कि सैमसंग गैलेक्सी सीरीज़ का हो या जो आ, हमारे गूगल के पिक्सल फ़ोन्स आते हैं या वन प्लस के भी काफ़ी सारे फ़ोन्स हैं, उन फ़ोन्स को लेना चाहिए। तो ऐसे में मैं कहूँगा कि इसमें एक तो पर्सनल प्रेफरेंस आपका हो सकता है, अगर आप आईफोन के प्रोडक्ट से ज़्यादा खुश रहते हैं तो आपको आईफोन के साथ ही जाना चाहिए, और अगर आपको एंड्रॉयड की जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो ज़्यादा पसंद आती है तो आप एंड्रॉयड के साथ जाइए। हाँ, लेकिन अगर आप प्योरली कैमरा टर्म्स में पूछें तो मैं कहूँगा कि अगर आपको अपने smartphone कैमरा से बहुत ज़्यादा अलग-अलग तरीके की इमेजेस क्लिक करना पसंद है, आप उससे प्ले करना चाहते हैं, मैनुअली कंट्रोल करना चाहते हैं अलग-अलग चीज़ों को, तो उस केस में आपको एंड्रॉयड के साथ जाना चाहिए क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा नंबर ऑफ़ लेंसेज मिल जाएंगी एक्सपेरिमेंट करने के लिए। दूसरा, उसके जो इनबिल्ट फीचर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा बेहतर होते हैं आईफोन से। तीसरा ये कि बहुत सारी ऐसी ऐप्स हैं जो कि आपको एंड्रॉयड में ज़्यादा बेहतर मिलेंगी रादर देन एक आईफोन में। हाँ, लेकिन आपको आईफोन के साथ तब जाना चाहिए जब आपको ज़्यादातर ऑटोमेटिक मोड में ही कैमरा को यूज़ करना है और आप बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी आप ऐसा आउटपुट चाहते हैं जो कि बहुत ही बेहतरीन हो, तो उस केस में आपको आईफोन के साथ ही जाना चाहिए। और लास्ट में दोस्तों दो और ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। पहला ये कि अगर पॉसिबल हो तो आप साइड बाय साइड जो है कई सारे फ़ोन्स को कंपेयर करें। आप किसी शॉप में जाएं, आप एक्सपीरियंस स्टोर पे जा सकते हैं और आप शॉपकीपर से कहें कि मुझे जितने भी सारे फ़ोन्स हैं उनका साइड बाय साइड कंपैरिजन करना है, आपको उनको टेस्ट करना है उनके कैमरास को, तो अपनी आंखों से अगर आप अपने सामने ही उनको कंपेयर करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। और लास्ट में दोस्तों, अगर आपको फिर भी साइड बाय साइड कंपैरिजन करने का मौका नहीं मिलता है और फिर भी आप जानना चाहते हैं कि कौन सा कैमरा ज़्यादा बेहतर है, तो एक वेबसाइट है जो कि smartphone कैमरास को एक रैंकिंग देती है, उनको रेट करती है। उस कंपनी का नाम है डी एक्स ओ मार्क। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं कि कौन सा smartphone कितना ज़्यादा स्कोर करता है और उससे आप एक रफ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सा फ़ोन ज़्यादा बेहतर है कैमरा डिपार्टमेंट में।
लेकिन मैं आपको फिर भी बता दूं कि DxO मार्क आपको एक सिर्फ अंदाज़ा भर दे सकता है। अगर आप किसी फ़ोन को प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस करते हैं और वो DxO मार्क की रेटिंग से उतना मेल नहीं खाता है तो आपको अपने एक्सपीरियंस के साथ जाना चाहिए, ना कि DxO मार्क पे। तो दोस्तों ये था एपिसोड थ्री इस पॉडकास्ट का। आई होप कि आपको काफ़ी हेल्प हुई होगी इस कैमरा बाइंग गाइड से। अगर आपको ये पॉडकास्ट अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें और इसे आप शेयर कर सकते हैं उन लोगों में जो कि एक नया कैमरा smartphone लेना चाहते हैं अपने लिए। और अगर आपको ऐसे ही पॉडकास्ट अच्छे लगते हैं, ऐसी ही आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस पसंद आती हैं, तो आप इस चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको पता चल जाएगा जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में या पॉडकास्ट में, तब तक के लिए गुड बाय।